रांची में वित्त मंत्री Rameshwar Oraon के निजी आवास पर छापे के दौरान ईडी को 30 लाख रुपए मिले। यहां सुबह छह बजे छापा शुरू हुआ था, जो देर रात तक लगातार 15 घंटे चलती रही। वहीं शराब कारोबारी विनय सिंह के ठिकाने से करोड़ों के जेवर मिलने की खबर है। साथ ही कई अहम दस्तावेज भी बरामद किए गए हैं, जिनका वेरिफिकेशन चल रहा है। वहीं इस मामले में पूछताछ के लिए ईडी ने योगेंद्र तिवारी और अमरेंद्र तिवारी को शनिवार को तलब किया है। झारखंड के आठ जिलों में शराब घोटाले को लेकर पड़े ईडी के छापे से शराब कारोबारियों में हड़कंप मच गया है। झारखंड शराब व्यापारी संघ का कहना है कि शराब नीति की नियमावली से छेड़छाड़ के चलते ये नौबत आई है। इसका खामियाजा कारोबारियों को भुगतना पड़ रहा है।
में आज तक कभी भी कोई दाग नहीं लगा था विभाग पर। आज कम से कम सभी कोई सहमे हुए हैं, सभी कोई डरे हुए हैं, ये व्यापारी हो चाहे विभाग के अधिकारी हो। जो शराब नीति दो हजार बाईस तेईस बाईस तेईस से जो लागू है, वही शराब नीति अभी भी चालू है। तो शराब नीति जो बनाई गई थी वो छत्तीसगढ़ के तर्ज पर बनाई गई थी, उसी तर्ज पर अभी भी जो प्लेसमेंट एजेंसी को दिया जा रहा है, लॉटरी सिस्टम नहीं कर करके आप टेंडर निकाल के दे रहे हैं, तो उसमें वो नियम का अनदेखी किया गया है जो अभी जो दिया गया है। छत्तीसगढ़ वाले में पूरा नियम था, उस नियम को क्यों नहीं फॉलो किया गया? अभी बिना नियम के तहत में अभी जो दिया जा रहा है अभी।
साहिबगंज से बड़ी खबर है, जहां खनन घोटाले की जांच के लिए सीबीआई की टीम साहिबगंज पहुंची है, जहां टीम कई बड़े अफसरों से पूछताछ कर सकती है। बता दें कि पत्थर खनन घोटाले और ईडी के गवाह विजय हांसदा को मैनेज करने का मामला सामने आया था, जिसके जांच के लिए रांची से सीबीआई की टीम पहुंची है। सीबीआई ने जिला प्रशासन को पहले ही पत्र भेजकर आवश्यक संसाधनों की व्यवस्था करने को कहा था। सीबीआई की सात सदस्य टीम सुबह वनांचल एक्सप्रेस से साहिबगंज पहुंची है। ईडी के गवाह विजय हांसदा ने मई 2022 को ऑनलाइन आवेदन के माध्यम से पुलिस के पास प्राथमिकी दर्ज कराई थी। इसमें बरहेट विधायक प्रतिनिधि पंकज मिश्रा, विष्णु यादव, पवित्र यादव, राजेश यादव, बच्चू यादव, संजय यादव और सुभाष मंडल पर नींबू पहाड़ पर अवैध खनन करने का आरोप लगाया गया था। सिमडेगा में हाथियों के उत्पात से लोग सहमे हुए हैं। झुंड से बिछड़े दो हाथी विभिन्न प्रखंडों में आतंक मचा रहे हैं। भोजन की तलाश में ये हाथी गांव का रुख करते हैं, साथ ही घरों को तोड़कर उसमें रखा अनाज चट कर जाते हैं। वहीं हाथियों के हमले में कई लोग घायल भी हो गए, जिसमें से कुछ की मौत भी हो गई। सिमडेगा के ठेठई टांगर, जलडेगा और बोलबा प्रखंड हाथी से ज्यादा तबाह हैं। रात होते ही हाथियों का झुंड गांव में तांडव मचा रहा है। साथ ही बरसात के मौसम में लोगों का घर ध्वस्त कर रहा है। एक तरफ ग्रामीण परेशान है, वहीं दूसरी तरफ वन विभाग हाथियों को भगाने की प्लानिंग में जुटा है, लेकिन ये नाकाफी साबित हो रही है। वहीं कोलेबिरा विधायक ने हाथियों को भगाने के लिए।